एक समझने वाला कोट है कि संघर्ष के बिना कोई इंसान मजबूत नहीं हो सकता और बिना कंफर्ट जोन छोड़े कोई कामयाब नहीं हो सकता। जब भी हम किसी बात से दुखी होते हैं और हमारा मोटिवेशन डाउन होने लगता है तो हम कुछ मोटिवेशनल वीडियोस देख लेते हैं, motivational speech सुन लेते हैं, पर आफ्टर टेन मिनट बाद फिर हालात पहले जैसे ही हो जाते हैं। इसका रीज़न ये नहीं है कि हम दुखी हैं, इसका रीज़न ये है कि हम खुश नहीं हैं, हम अंदर से मजबूत नहीं हैं, हम mentally strong नहीं हैं। अगर आप हमेशा मेंटली डिस्टर्ब ही रहोगे तो लाइफ आपकी मर्जी से नहीं बल्कि दूसरों की मर्जी से चलेगी। ये वीडियो हर उम्र के लोगों को अंत तक ज़रूर देखनी चाहिए, क्या पता आपकी तलाश ये वीडियो पूरी कर दे। और इस वीडियो से सेटिस्फैक्शन ना मिले तो कमेंट बॉक्स खाली पड़ा है, दिल खोलकर शिकायतें कर लेना, पर उससे पहले वीडियो पूरी समझ लो। सबसे पहली बात, जो आपके बस में नहीं है, जिसे आप कंट्रोल नहीं कर सकते, उस पर अपनी एनर्जी और टाइम वेस्ट मत करो। शायद आप में से कुछ लोगों को बुरा लग जाए, पर सच तो यही है कि इंसान बेवकूफ़ियों का भंडार है, क्योंकि जो वो कर सकता है उस पर टाइम खर्च नहीं करना चाहता और जो वो कर नहीं सकता उस पर पूरी ज़िंदगी बर्बाद करने को तैयार बैठा रहता है। मान लो आप किसी रिलेशनशिप में हो और आपका पार्टनर आपको छोड़कर चला जाता है, तो मोस्टली लोग सिर्फ उसे ही पाने की कोशिश में काफ़ी टाइम वेस्ट कर देते हैं। और कुछ लोग दिवाली भले ही साल में एक बार मनाएं, पर उसके चले जाने का मातम रोज़ मनाते हैं। पर जो mentally strong होता है उसे पता है जो चला गया वो लौट कर नहीं आएगा, और वो उसे भूल कर किसी और को अपना पार्टनर बनाने की कोशिश करता है जो उसके वश में होता है। इसलिए लाइफ में उन सभी कामों को कुछ टाइम के लिए छोड़ दो जो आपके कंट्रोल में नहीं है, क्योंकि उसके पीछे भागना सिर्फ लाइफ की बर्बादी है। दूसरी बात, अपने बुरे पास्ट को अपने प्रेजेंट से ना जोड़ें। जो लोग mentally strong होते हैं उन्हें पता होता है कि हम जो आज करेंगे उसका रिजल्ट हमें भविष्य में मिलेगा। पर जो लोग मेंटली वीक होते हैं वो लोग अपने बुरे पास्ट के बारे में सोच सोच कर अपना फ्यूचर भी खराब करते चले जाते हैं। मान लो आपने कोई बिजनेस शुरू किया था जिसमें आपने काफ़ी पैसा इन्वेस्ट किया और आपने उससे सक्सेसफुल बनाने के लिए रात दिन मेहनत भी करी, फिर भी वो बिजनेस फेल हो गया और आप ये मानकर बैठ गए कि बिजनेस करना मेरे बस की बात नहीं, और आप इसी बात से दोबारा कोई बिजनेस शुरू ही नहीं करना चाहते, क्योंकि बिजनेस को लेकर आपका पास्ट बहुत बुरा रहा है। दोस्तों, अपनी असफलताओं और बुरे अतीत को पकड़कर नहीं बैठना चाहिए, बल्कि अपने पास्ट से सीखकर अपने वर्तमान और भविष्य को अच्छा बनाने की कोशिश करते रहना चाहिए, क्योंकि आपके बुरे पास्ट ने आपको उस काम में एक्सपर्ट बनाया है। इस बात पर आपको ध्यान देना चाहिए। तीसरी बात, अनकंफर्टेबल ट्रुथ को स्वीकार करना सीखो। इसका मतलब है कि आपकी बॉडी का डाइजेशन सिस्टम इतना Strong होना चाहिए कि आप लाइफ की कड़वी सच्चाई को भी पचा सको, क्योंकि ज़िंदगी में कई बार हालात ऐसे हो जाते हैं कि हमें लगता है कि ऐसा क्यों है, ऐसा तो होना ही नहीं चाहिए, मेरे ही साथ ऐसा क्यों हुआ, और उस वक्त हमें कुछ समझ नहीं आता क्या करें क्या ना करें। और ज़िंदगी की अनकंफर्टेबल ट्रुथ कई तरह की होती है, जैसे मैं कभी असफल नहीं हो सकता, मुझे सब आता है, मुझे सीखने की क्या ज़रूरत है। इस तरह की जो बातें होती हैं वह हमारे खुद के बनाए हुए फेक कॉन्सेप्ट होते हैं जो सच नहीं होते। इसलिए ज़िंदगी की कड़वी सच्चाई को एक्सेप्ट करना सीखो। जितनी जल्दी ये सीख जाओगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। और चौथी बात, सेल्फ डाउट्स कभी मत करना। जब सब कुछ हमारी सोच के हिसाब से हो रहा होता है तो हमें लगता है हम वो पारस हैं जिसे भी छू दें वो सोना बन जाए, पर जब सब कुछ हमारे अनुसार नहीं हो रहा होता है और हम अपना पूरा एफर्ट्स भी दे रहे होते हैं फिर भी सफल नहीं होते, तब हमें सेल्फ डाउट्स होने लगता है, जो कि नॉर्मल सी बात है। पर जो लोग अंदर से मजबूत होते हैं उन्हें अपने आप पर कभी शक नहीं होता, क्योंकि उन्हें पता है कमी मुझ में नहीं, कमी वक्त की है। जब वक्त बदलेगा तो मेरा भी नाम चमकेगा। और दोस्तों एक चीज़ याद रखना, ज़िंदगी में कितना भी बुरा वक्त आ जाए पर अपने आप पर कभी शक मत करना, वरना ज़िंदगी जीनी मुश्किल हो जाएगी। और ज़िंदगी में चंड चालाक बनना चाहते हो तो लेफ्ट वाली वीडियो देखो, और शर्माना दूर करना चाहते हो तो राइट वाली वीडियो देखो। और इस वीडियो को लाइक करो और दिल करे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, चॉइस आपकी है।